Hello friends, welcome to my channel innovative Priya. आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कॉर्न पालक की रेसिपी। आज मैं इसे बनाऊंगी विदाउट अनियन एंड garlic. अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको मेरे वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशंस तुरंत मिल जाए। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। पालक को ब्लांच करने के लिए मैंने एक पैन में अच्छी तरह से पानी गर्म कर लिया है। मैंने पालक को अच्छी तरह से धो के इसमें ऐड कर दिया है। पालक को हमें 15 से 20 सेकंड्स के लिए ही ब्लांच करना है। पालक अच्छी तरह से ब्लांच हो चुका है। अब हम गैस को ऑफ कर लेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ मैं आपके साथ एक छोटी सी टिप शेयर करना चाहती हूँ। मैंने ब्लांच्ड पालक को आइस कोल्ड वाटर में ऐड किया है ताकि इसका कलर मेंटेन रहे। मैंने एक पैन में दो चम्मच तेल गर्म कर लिया है। इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच हींग, एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है। इसे अच्छी तरह से अब मैं सौटे कर लूँगी। इसमें मैंने ऐड किया है दो मीडियम साइज़ टमाटर की प्यूरी। इसे हमें लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट पकाना है। चलिए अब इसमें हम थोड़े सूखे मसाले ऐड कर लेते हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर, आधा चम्मच रेड चिली पाउडर, स्वाद अनुसार नमक। अब इन सबको अच्छी तरह से मैं मिक्स कर लूँगी। मसाले अच्छी तरह से भुन चुके हैं, इसमें से ऑयल सेपरेट हो रहा है। अब इसमें मैं ऐड करूँगी एक कटोरी बॉइल्ड कॉर्न। इसमें ऐड करूँगी आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। इसे अच्छी तरह से अब मैं मिक्स कर लूँगी ताकि सारे मसाले अच्छी तरह से कॉर्न पे कोट हो जाएं। इसे मैं अच्छी तरह से दो मिनट लो फ्लेम पे पका लूँगी। इसमें ऐड किया है थोड़ी सी कसूरी मेथी। ये अच्छी तरह से पक चुके हैं।
ब्लांच्ड पालक के एक्स्ट्रा वाटर को मैंने रिमूव कर दिया है। इसमें ऐड किया है चार ग्रीन चिलीज़। अब इन सबको अच्छी तरह से ग्राइंड करके एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। इसमें मैंने ऐड किया है पालक की प्यूरी। इन सबको अच्छी तरह से अब मैं मिक्स कर लूँगी। हमारी सब्ज़ी बनकर अब तैयार है। अब गैस को ऑफ करके इसे सर्व कर लेंगे। तो पेश है Restaurant style palak corn की सब्ज़ी, वो भी बिना लहसुन प्याज के। आप इसे रोटी, पराठा, नान या चावल किसी के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं। तो फिर देर किस बात की है फ्रेंड्स, आप भी मेरे इस बताए हुए रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अपने एक्सपीरियंस को कमेंट सेक्शन में शेयर करें। फिर मुलाकात होगी आपसे अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए take care and thank you so much for watching. Stay connected, enjoy.